नमस्कार, बार बार हतासा मिल रही है, बार बार निरासा मिल रही है, बार बार आपको असपलता मिल रही है, आपने कोई लक्ष लिया या कोई टार्गेट लिया, खूब मेनत कर रहे हो, जी तोड मेनत कर रहे हो, राद दिन एक कर रहे हो, फिर भी असपलता मिल रही है, फिर भी आप success नहीं हो रहे हैं और दिन बद दिन दिल में निरासा हतासा उदासी बरती जा रही है आप ठक रहे हो आप हार रहे हो और आप मन में रो रहे हो क्यों क्योंकि आप जो महनत कर रहे हो उस महनत का आपको नतीजह नहीं मिल रहा है उस महनत का आपको result नहीं मिल रहा है आप ठक हार कर बैठ गए क्या अब क्या करूं मेरी आसपलता बस निश्चित थे अब मुझे कुछ नहीं हो सकता आज मैं आपको एसी स्टोरी बताऊंगा ना कि आपके मन के अंदर एक जुनूर की आग पेदा कर देगी आपको अभी लग रहा है कि मेरी असपलता में मेरा बविश्चित थे कर दिया है अब मेरा कुछ नहीं हो सकता तो एक बात दियान रखकर आपकी असपलता आपका बविश्चित थे नहीं कर सकती है जब तक आपके मन में महनत करने का जो जुनूर जजबा है कोसिस करने का जजबा है ना तो जितनी भी असपलता अभी आपको मिल रही है ना वह आपका बविश्चित थे नहीं कर सकती है लेकिन अभी जिस इंसाम कि मैं आपको असपलता बताऊंगा ना आप कांट बिलीव देट वाउ इतनी असपलता फिर भी इतिहास में अपना नाम कर दिया अभी आपके सामने बताऊंगा माइकल जार्डन नाम सुना होगा बास्केट बोल के सबसे महान खिलाडी पता है आपको शुरुआतों के हाइट बहुत कम थी उनको बास्केट बाल का खिलाडी बनना था लेकिन हाइट के करण उनको डिजेक्ट किया गया फिर उन्होंने मेहनत की जी तोड़ एक्सराइज की और तरह तरह के प्यास किया अपनी हाइट बढ़ने के लिए और केते ना कि जब आप किसी चीज को पाने के लिए दिन रात एक करते हो ना तो बगवान भी आपका साथ देते है अचानक माइकल जोड़न की नंबाई बढ़ती है जितने बास्केट बॉल खिलाड़ी की नंबाई होती है उनकी नंबाई हो जाती है फिर भी उनको सपलता नहीं मिलती देखिया आप लगातारा सपलता मिलती है उनके कोच उनको कहते कि मोस्केट बोल खिलाड़ी मनने का सपना छोड़ दो और एरफोस जोइन कर लो लेकिन माइकल जोड़न हार नहीं मालती है खेलते रहते कोशिस करते रहते तीन सो गेम हरे आपको कितनी सपलता भी नहीं होग और इनना अपनी आत्म कथा में लिखा कि 9000 लिसन कैफुली 9000 शोड्स मिस किये 9000 शोड्स कितने होते 9000 बार उनको असपलता मिली लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी डटे रहे कि मुझे कुछ करना है और फिर क्या हुआ इतियास रच्दिया छे बार उनको बोसकेट बॉल में NBA का टाइटल मिना छे बार NBA टाइटल मतलब होता है कि बोसकेट बॉल का सबसे बड़ा अवार्ड उनको छे बार मिला और बोसकेट बॉल में महान खिलाडी हुए माइकल जॉर्डन अपनी जीवनी में कहते हैं कि मैं आसपलता स्विकार करता हूँ मैं आसपलता स्विकार कर सकता हूँ मुझे कितनी आसपलता मिली है मैं स्विकार कर सकता हूँ लेकिन वो कहते हैं कि मैं कभी ये स्विकार नहीं कर सकता हूँ कि मैंने मेहनत नहीं की मैंने अर्पने लाइट में कोसिस नहीं की ये कभी में स्योकार नहीं करूंगा तो माइकल जोडन को कितनी अशपलता मी लेकिन उन्हें हिम्मत नहीं हडी मैंना जोज जुनूर के साथ में कोसिस करते रहे माइकल जोडन कहते है कि आपको जो अभी वर्तमान में आस अपलता मिल रही हूँ आपका बविश्च ताई नहीं कर सकती है किसी भी आलत में नहीं कर सकती है अगर आपके मन में जोज, जुनून, जजबा और महनत करने का और प्रियास करने की सकती है ना तो वर्तमान की असफलता है आपका पविशित ताही नहीं कर सकती है और इसका एक्जेट एक्जामपल माइकल जोर्डन कहते हैं कि मैं हूँ 300 गेम हारे मेंने 9000 सोट्स मिस किये फिर भी मैंने असफलता सुखिकार नहीं किये कोशिस करता रहा मैंनत करता रहा और रिजल्ट आप सब के सामने इसलिए त्यान रखना की अभी आपको वर्तमान में कितनी असफलता मिल रही है कितनी निरा सा मिल रही है कितनी हता सा मिल रही है आपका मन रो रहा है मैं जान रो मन नी मन अंदर कच्छोट रहा है आपको कि लोग क्या कर रहे इतनी असफलता मुझे क्यों मिल रही है कोई बात नहीं मिलने दे यह असफलता आपका बविशता ही नहीं कर सकती है आप कोसिस करते रहें मेहनत करते रहें आप की सफलता आपको अवश्य मिलेगी बस आप हार मत मानना बस आप कोशिस करना मत छोड़ना और बस आप मेहनत करना मत छोड़ना एक न एक दिन तो उपर वाला भी आपको देखेगा कि आपको कितनी मेहनत कर रहा है ये इंसान कितनी मेहनत कर रहा है राद दिन एक कर रहा है किसी न किसी दिन तो उसका भी दिल आपके उपर पसीज़ेगा किसी न किसी दिन तो वो भी आपके उपर सपलता की बरसाथ करेगा बस महनत और कोशिस करना मत छोड़ना जीवन में अभी आप सपलता में कोई बात नहीं लेकिन आगे आप सकसेज अवश्य होंगे